तो देखो आपके पास एक ट्यूनिंग फॉर्क है जिसका फ्रिक्वेंसी 512 है एक पियानो है उसका फ्रिक्वेंसी मानलो एन पी है यह दोनों कितना बीट्स देरे है चार और एन पी माइनस 512 इस इकोल टो 4 है क्योंकि बीट फ्रिक्वेंसी क्या होता है तो देखो पियानो स्ट्रिंग जो उसका टेंशन हम लोग इंक्रीस कर रहा है तो we know that frequency of a पियानो स्ट्रिंग can be given as v by lambda and v को क्या लिखा जाता है under root of t by mu अभी t को हम लोग बढ़ा रहे t बढ़ेगा मतलब v बढ़ेगा v बढ़ेगा मतलब frequency बढ़ेगा तो यहां पर हो क्या रहा है पियानो स्ट्रिंग का frequency बढ़ रहा है and उसका जो beat frequency वो घट रहा है तो किस equation में possible है देखो यह बढ़ाओगे तो यह difference घटेगा तो सही है और यह बढ़ाओगे तो यह difference बढ़ना चाहिए बढ़ेगा यहां पर घट रहा है तो second equation गलत है first equation सही है तो आएगा 512 minus np is equal to 4 तो np is equal to कितना जाएगा है 508 hertz तो option d is a correct one